चाइना में miui 15 का इंटरनल बीटा टेस्ट स्टार्ट हो चुका है एंड miui 15 का लेटेस्ट कैमरा भी आ चुका है, जिसे हमने अपने Redmi K50i में इंस्टॉल कर लिया है। एंड आज की इस वीडियो में हम आपको बताएं कि miui 15 के कैमरा एप्लीकेशन में क्या क्या चेंजेस होने वाला है, कैसे आप अपने किसी भी Xiaomi smartphone में miui 15 camera application को इंस्टॉल करेंगे और आने वाले टाइम में ऑफिशियल miui 15 का कैमरा एप्लीकेशन कौन कौन से डिवाइस में देखने को मिलेगा, जानेंगे इस वीडियो में। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिए। चेंजेस की बात करें तो सबसे पहले आपको कैमरा एप्लीकेशन के लोगो पे चेंजेस देखने को मिलेगा। बट ये Redmi K50 में आपको ओल्ड लोगो ही देखने को मिलता है, लेकिन जैसे आप कैमरा एप्लीकेशन को लॉन्च करेंगे अब आपके सामने कंप्लीट न्यू यूआई डिजाइन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो शटर बटन है उसमें काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिल रहा है। इसमें miui 15 camera application, इसमें miui 14 camera application install है। स्वाइप डाउन करेंगे miui 15 camera application में कुछ इस तरह का यूआई डिजाइन देखने को मिलेगा। बट miui 14 में स्वाइप डाउन करेंगे तो कोई भी ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। जितने भी यहाँ पे ऑप्शन है अब आपको miui 15 camera application में कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। यहाँ से आप स्क्रीन रेशियो को चेंज कर सकते हैं, एचडीआर का सपोर्ट चेंज करना है वो कर सकते हैं, गाइडलाइंस वगैरह ऑन कर सकते हैं, वॉइस शटर का भी फीचर्स मिलता है। अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग पे जाएंगे तो यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिल जाएगा। जैसे आप स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पे आप flash, resolution, frame rate, steady mode जो कि वीडियो को काफ़ी ज़्यादा स्टेबल करता है। टॉप से जहाँ पे फोर के इंटू थर्टी एफ पी लिखा है, यहाँ से भी आप फ्रेम रेट एंड रेजुलेशन को चेंज कर सकते हैं। अगर आपका डिवाइस सिक्सटी एफ पी में सपोर्ट करता है तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको चेंजेस देखने को मिल जाएगा। और miui 14 का ओल्ड यूआई आप देख सकते हैं। चलते हैं यहाँ पे प्रो मोड, तो प्रो मोड दोनों का ही अलग है। यहाँ पे आप miui 14 वाला ओल्ड यूआई देख सकते हैं एंड यहाँ पे आपको न्यू यूआई देखने को मिल रहा है, जिसमें आपको आईफोन स्टाइल में कैमरा एप्लीकेशन देखने को मिलेगा जो कि प्रो मोड में सपोर्ट करता है। और आपके डिवाइस में प्रो मोड में जितने भी ऑप्शन है वो हर एक चीज़ यहाँ पे आपको परफेक्टली वर्क करते हुए मिल जाएगा। और miui 14 camera application के मोर के ऑप्शन पे जाएंगे तो ओल्ड यूआई में कुछ इस तरह का देखने को मिलता है। यहाँ से भी आप चेंज करेंगे तो काफी बड़ा आइकन देखने को मिलेगा। बट वहीं पे बात किया जाए miui 15 के आइकन का तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंप्लीट यूआई डिजाइन चेंजेस देखने को मिल रहा है। और इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अब आपको कुछ इस तरह का यूआई डिजाइन देखने को मिल जाएगा। इसमें से कुछ ऑप्शन को आपको डाउनलोड करना होगा, उसके बाद जाके आप इस ऑप्शन को यूज कर सकते हैं। तो इस तरह का चेंजेस आपको miui 15 camera application में देखने को मिल जाएगा। और अब बात करते हैं कि miui 15 camera application को कैसे आप अपने किसी भी Xiaomi smartphone में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो देखिए करंट में miui 15 camera application हर एक डिवाइस में सपोर्ट नहीं कर रहा है। जो भी फ्लैगशिप लेवल डिवाइस है जैसे कि Redmi K50i, Poco X4 Pro 5G, Poco F5, इन सब डिवाइस में miui 15 camera application को बहुत ईजी तरीके से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने miui 15 camera application का डाउनलोड लिंक दे दिया है, जो कि आपको मेरे telegram group के चैनल पे लेके आएगा। यहाँ से आपको miui 15 camera application को डाउनलोड करना है, क्लिक करना है, इसे अपडेट कर देना है। और अपडेट करने के बाद आपके डिवाइस में miui 15 camera application install हो जाएगा। इन केस की एप्लीकेशन ढंग से सपोर्ट नहीं कर रहा है या कुछ ना कुछ एरर देखने को मिल रहा है तो आप इस तरह से एप्लीकेशन के ऊपर होल्ड करके ऐप इन्फॉर्मेशन पे जाके अनइंस्टॉल अपडेट कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पर अनइंस्टॉल नहीं करूँगा क्योंकि मेरे डिवाइस में ये परफेक्टली वर्क कर रहा है। और बात रही कि आने वाले टाइम में कौन कौन से डिवाइस में देखने को मिलेगा, तो देखिए आने वाले टाइम में जितने भी Xiaomi के डिवाइस में miui 15 का अपडेट मिलेगा, हर एक डिवाइस में आपको miui 15 का ही कैमरा देखने को मिलेगा। और रही बात की miui 15 का अपडेट कौन कौन से डिवाइस में मिलने वाला है, तो इसके ऊपर अलग से एक वीडियो आएगा, तो उस वीडियो को देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। पर्सनली कोई हेल्प चाहिए तो Telegram group को ज्वाइन कीजिए एंड इंस्टा में फॉलो जरूर कर लीजिएगा। Thank you.